नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ कंपनीज के इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक देखिएगा और अभी तक अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर लीजिएगा। कंटिन्यूसली इस तरीके से इन डेप्थ एनालिसिस सीखना है तो इस चैनल के साथ जरूर ज्वाइन करिएगा। तो चलो देख लेते हैं आज के कौन सा कौन सा स्टॉक है इस वीडियो के अंदर। तो सबसे पहले मैं डिस्कशन करूंगा पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड के बारे में। देखिए पॉलीकैब इंडिया लिमिटेड के बारे में बात करूं तो जितनी सारी इसका सेक्टर के जितने सारे कंपनीज है उस सारे कंपनीज को वो टक्कर देकर नंबर वन कंपनी बन चुके हैं। और इस कंपनी का जो टोटल मार्केट कैप है, अगर बाकी कंपनीज को मार्केट कैप को एक साथ जोड़ा जाए तो इस कंपनी के आसपास देखने को मिलेगा। तो ओवरऑल बात करूं कंपनी का टोटल मार्केट कैप कितना है, करीबन करीबन आप फिफ्टी टू थाउजेंड करोड़ के आसपास है। और बाकी कंपनी के कितना आप देख सकते हैं, के ई आई इंडस्ट्रीज के इक्कीस हज़ार और फिनोलेक्स के कितना बारह हज़ार और साथ ही साथ और भी देखिए जितने सारे कंपनीज है वो सारे कंपनीज को जोड़कर भी उतना ज़्यादा नहीं होगा। तो कंपनी छोटा नहीं बड़ा सा कंपनी है और एक धमाका करने वाला कंपनी है, क्योंकि डे, जीरो डेप्ट कंपनी है। Return of equity, return of capital employed best level में हमेशा देखने को मिलता है। और मुझे इस कंपनी में सबसे पॉजिटिव पॉइंट क्या लगता है आप जानते हैं, कंपनी का बिजनेस जो है वो केबल्स के ऊपर है। देखिए पावर केबल्स के ऊपर है, चाहे वो ऑप्टिकल केबल्स हो चाहे वो आपको घर के कोई केबल्स हो, तो सारे केबल्स के प्रोडक्ट कंपनी बनाते हैं। साथ ही साथ पॉलीकैब नया नया बिजनेस भी स्टार्ट किया है। इसका अगर प्रोडक्ट देखेंगे तो आपको आ, मतलब देखकर ही सब कुछ पता चलेगा। तो उस प्रोडक्ट के बारे में बात करूँ तो प्रोडक्ट आप देखेंगे कंपनी के सिर्फ केबल्स का बिजनेस नहीं है, कंपनी फैंस भी यहाँ पे मार्केट में लॉन्च कर चुके हैं, स्विच बोर्ड्स भी आपको मिलेगा, स्विचेस भी आपको मिलेगा। साथ ही साथ देखिए लाइट से लेकर टेलीकॉम सेक्टर के ऊपर भी कंपनी काम कर रहा है। साथ ही साथ कंपनी होम जो एप्लियंसेस है उसके ऊपर भी काम किया, स्विच स्विच गियर, स्विच बोर्ड, साथ ही साथ देखिए सोलर के ऊपर, पंप के ऊपर, साथ ही साथ पीवीसी जो सेटिंग्स फिटिंग्स है उसके ऊपर भी काम करते हैं, साथ ही साथ ईपीसी के ऊपर भी काम करते हैं। तो इसका मतलब कंपनी खुद के बिजनेस को डाइवर्सिफिकेशन करके रखा, ऐसे नहीं कि एक बिजनेस के ऊपर कंपनी काम कर रहा है। तो इसका जो ग्रोथ है इसीलिए कंपनी के ऊपर कंटिन्यूसली हो रहा है, क्योंकि बाकी जो कंपनी वो अलग अलग सेक्टर के ऊपर एंट्री नहीं ले पा रहा है। तो कंपनी मार्केट शेयर को ग्रोथ करके रखा कितना ट्वेंटी फोर परसेंट, तो इसका मतलब खुद खुद अकेला ही ट्वेंटी फोर परसेंट मार्केट को कैप्चर करके रखा और बाकी कंपनी मिलकर सेवेंटी सिक्स परसेंट के आसपास यहाँ पे मार्केट को कैप्चर करके रखा है। तो टोटल कंपनी का मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्रीज कितना है ट्वेंटी फाइव और सिक्सटी कंट्रीज में कंपनी खुद का माल बेचता है। तो ये सारे पॉइंट्स यही मेजर करता है कि कंपनी में हमेशा ग्रोथ और रहे हो, मतलब पहले से रहे हैं और अभी भी रहेंगे और फ्यूचर में भी अच्छा खासा ग्रोथ होने का पोटेंशियल है। आप कहेंगे सर ऐसा कोई क्या गारंटी है फ्यूचर में ग्रोथ होगा? जो ग्रोथ होगा वो आपको यहाँ पे दिखेगा। देखिए कंपनी का एक टाइम शेयर कैपिटल कितना था, सेवेंटी था, आज कितना है डेढ़ सौ है, मतलब डबल के आसपास हो गया। शेयर रिजर्व कितना था, करीबन चौदह सौ के आसपास, अभी अभी कितना बन चुके हैं छः हज़ार चार सौ। यहाँ पे एक पॉइंट ऑफ व्यू से आपको यही क्लियर हो जाएगा कि कंपनी का कर्जा कंटिन्यूसली कम होता जा रहा है और उसी के हिसाब से कंपनी का रिजर्व और कंपनी का शेयर कैपिटल इंक्रीज होता जा रहा है। इसका मतलब कंपनी का जो ऑपरेटर है, सॉरी कंपनी का जो प्रोमोटर है, वो प्रोमोटर कंपनी को अच्छा खासा यहाँ पे मेंटेन करता है, अच्छा खासा कंपनी के ऊपर भरोसा रखते हैं और अच्छा खासा काम कर रहा है, और इसी काम के वजह से कंपनी का ग्रोथ फ्यूचर में अच्छा खासा लेवल में बनेगा। तो आपको देखिए एक चीज़ देखकर आपको क्लियर हो जाएगा। देखिए एक टाइम एफ I S के पास कितना था, साढ़े चार परसेंट होल्डिंग, वो होल्डिंग डबल हो चुके हैं। एफ डी एस के पास कितना था, साढ़े बारह परसेंट, आज कितना नौ परसेंट के ऊपर हो चुके हैं। पब्लिक के पास उतना ही होल्डिंग है और प्रोमोटर के पास थोड़ा सा स्टेक यहाँ पे कम हुआ है। तो इसका मतलब इंस्टीट्यूशन इसके ऊपर भरोसा कर रहा है, इसका मतलब कंपनी में कुछ ना कुछ तो बड़ा तो जरूर होगा। तो रही बात कंपनीज के ऊपर, जो म्यूचुअल फंड वाले ने क्या किया वो देखना बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि म्यूचुअल फंड वाले ने लगातार अगर बाइंग करता रहा तो कंपनी के ऊपर एक स्ट्रेंथ आपको बनेगा। देखिए कंटिन्यूसली क्या किया, सेल ऑफ किया, और इस सेल ऑफ करने के बाद कंपनी मई मंथ से बाइंग करना स्टार्ट किया। अभी सेल ऑफ जो हुआ वो किस तरीके से वो दिखा दूँ। देखिए अब ध्यान दीजिएगा इस चीज़ को, तो मैं आपको पहले भी मेंशन किया था, ये जो सेल ऑफ है वो जो सेल ऑफ देखने को मिला वो इसी जगह से आपको सेल ऑफ देखने को मिला है। और इस सेल ऑफ होने के बाद देखिए कंटिन्यूसली कंपनी के ऊपर क्या हुआ, बाइंग हुआ। अगर आप देखेंगे तो जनवरी मंथ से आपको डेटा दिसंबर से आपको दिखा दूँ तो दिसंबर से सॉरी दिसंबर देखिए दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, तो ये सारे मंथ में क्या हुआ, यहाँ पे सारे मंथ में कंपनी के ऊपर सेल ऑफ हुआ। उसके बाद देखिए बाई करना स्टार्ट किया, और सेल ऑफ मतलब सेल करने का मतलब है कंपनी यहाँ पे सेल किया और उसी जगह पे कंपनी के ऊपर बाइंग हुआ। तो मैं आपको एक पैटर्न बताया था, जो पैटर्न बहुत स्ट्रॉन्ग पैटर्न था, जो जो पैटर्न का नाम मैं आपको बोलता हूँ हेड एंड शोल्डर पैटर्न। इस हेड एंड शोल्डर पैटर्न में कंपनी ने जो टारगेट रखा था वो टारगेट ऑलमोस्ट अचीव हो चुके हैं। तो मैं इस, इस टारगेट एंटी को मैं आपको पहले ही मेंशन किया था, मेरा एंटी लेवल एक्चुअली इस जगह पे हो गया था, इस जगह पे एंटी लेवल हो गया था। फिर से यहाँ पे रिवर्सल हुआ, उसके बाद देखिए थोड़ा सा वॉल्यूम क्रिएट किया और उसके ऊपर चला गया। तो फिलहाल के लिए आप देखिए एक रेंज बन रहा है, ये जो रेंज बन रहा है ये रेंज बहुत स्ट्रॉन्ग रेंज है, और इस रेंज के ऊपर अगर फिर से ब्रेकआउट दिया तो बड़ा सा फिर से रैली दिखेगा। और मुझे जिस तरीके से यहाँ पे कैंडल दिख रहा है तो वो एक डाउन साइड का आने का चांसेस है, क्योंकि कंपनी के ऊपर देखिए यहाँ पे जो कैंडल बन रहा है, पहले तो एक देखा जाए तो डाउन साइड का कैंडल है, उसके बाद एक शूटिंग स्टार जैसे कैंडल बन रहा है। तो इस तरीके से शूटिंग स्टार जैसे कैंडल बनता है तो हायर चांसेस होता है कंपनी में थोड़ा सा करेक्शन होगा। तो अभी एंट्री मत लेना, कभी किसी लेवल्स में थोड़ा सा करेक्शन होने दीजिए, रिट्रेसमेंट होने दीजिए, उसके बाद अगर फिर से बायर एक्टिव हो इसके ऊपर तो हम फिर से आपको डिस्कशन करूंगा इसका नेक्स्ट लेवल कहाँ तक वो जा सकते हैं। तो फिलहाल के लिए हायर लेवल में है, थोड़ा सा संभल के काम करिएगा। नेक्स्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूंगा उसका नाम है एफएल इंडिया लिमिटेड। आप सभी जानते हैं इस कंपनी कितना पुराना कंपनी है, 1994 से कंपनी स्टार्ट हुआ था। अराउंड आप बोल सकते हैं थर्टी ईयर्स कंपनी कंप्लीट हो चुके हैं। तो 30 साल पुराना कंपनी है, इसका मतलब इन इस कंपनी ने बहुत कुछ देखे होंगे, बहुत सारे आ, मतलब प्रॉब्लम्स झेले होंगे, इस इसके बाद कंपनी इस जगह पे पहुंच चुके हैं। तो कंपनी के ऊपर जब से मैं स्टडी कर रहा हूँ तब से इस कंपनी का मार्केट कैप अराउंड 7000 करोड़ के आसपास था।
और धीरे धीरे करके कंपनी आज कितना पंद्रह हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी का मार्केट कैप बन चुके हैं। तो कंपनी अच्छा खासा ग्रोथ धीरे धीरे कर रहा है और कंपनी का करंट प्राइस जो है वो थोड़ा सा करेक्शन में देखने को मिला, क्योंकि आईटी सेक्टर इंडस्ट्रीज में करेक्शन तो होगा ही, क्योंकि आईटी सेक्टर के ऊपर प्रेशर है। फिर भी एफएल इंडिया के ऊपर आपको प्रेशर फ्यूचर में नहीं बनेगा, क्योंकि इस कंपनी का जो बिजनेस मॉडल्स है वो कुछ अलग तरीके से है। क्योंकि इसका बिजनेस मॉडल जो है मैं आपको पहले भी मेंशन किया था। इसका बिजनेस मॉडल एक्चुअली मैं आपको बता दूं कि जितने सारे हम लोग एडवर्टाइजमेंट देखते हैं, जितने सारे हम लोग प्रमोशन देखते हैं ऑनलाइन, तो उस तरीके से एडवर्टाइजमेंट, उस तरीके से ईमेल मार्केटिंग, डिजिटल मार्केटिंग, इस तरीके से प्रोजेक्ट के ऊपर कंपनी काम करते हैं, जिसका डायरेक्टली इम्पैक्ट इस कंपनी को मिलता है, क्योंकि उस प्रोजेक्ट का ग्रोथ कंटिन्यूसली होता जा रहा है और, और भी बढ़ने वाला है, क्योंकि हर कोई लोग ऑनलाइन डिजिटली एडवर्टाइजमेंट करना चाहते हैं, तो उसका डायरेक्टली इम्पैक्ट इसी कंपनी को मिलेगा। तो एफएल इंडिया के बारे में बात करूँ तो इस कंपनी का ग्रोथ अपकमिंग कुछ ईयर्स में अच्छा खासा देखने को मिलेगा। तो इस कंपनी के ऊपर मैं एक चीज़ आपको बता दूं, कंपनी के ऊपर जो रेशियो मुझे देखने को मिला वो अच्छा खासा लेवल में कंपनी खुद को मेंटेन किया। देखिए बीच में कंपनी का डेटोस डे जो था वो करीबन करीबन 80 डेज था। इसका मतलब कंपनी ने जितना पैसा कमा रहा था वो पैसा कंपनी के हाथ में एक्चुअली मिल रहा था 80 डेज के अंदर अंदर। वो कम होता होता आ, मतलब देखने को मिला था और अभी कितना 62 डेज देखने को मिला। तो एक टाइम कंपनी 2018 में सिर्फ 30 डेज के अंदर, 36 डेज के अंदर कंपनी के हाथ में पैसा आ जाता था। तो रिसाइकलिंग जो पैसे को जो वो यहाँ पे टोटली वो फिगर आउट फिर से वापस कर रहा है, वो टाइम पीरियड थोड़ा सा कम हुआ, अच्छी बात है। और कैश यहाँ पे देख सकते हैं कन्वर्सन साइकिल्स। तो कैश कन्वर्सन साइकिल्स का मतलब क्या होते हैं, मान के चलिए मैंने बिजनेस किया और उस बिजनेस के बाद दूसरों का माल बेचा और फिर से वो माल मुझे वापस आ रहा है, तो जिसको मैं यहाँ पे मैंने खरीदारी की दूसरे प्रोडक्ट कंपनी के साथ, उसके बाद मैंने प्रोडक्ट बनाया, दूसरों को बेचा, तो उससे उन्होंने पैसा दिया, उसके बाद फिर से इस ये जो साइकिल्स है, ये जो पीरियड है, इस पीरियड कितना दिन लग रहा है, कंपनी का जो पैसा जो इस साइकिल्स के अंदर फंसे हुए हैं वो 62 डेज लग रहा है, उसके अंदर अंदर कंपनी के हाथ में पैसा आ रहा है। तो टाइम देना पड़ेगा इस कंपनी के ऊपर। कंपनी के ऊपर देखिए अभी से इंस्टीट्यूशन अच्छा खासा बाइंग करना स्टार्ट कर दिया। पहले से तो डीएस के पास होल्डिंग था और होल्डिंग डीएस ने इंक्रीज किया और एफएस ने होल्डिंग को थोड़ा सा स्टेक टीम किया, कोई बात नहीं, तो इस तरीके से तो चलते रहेंगे। तो रही बात इस कंपनी का टेक्निकली चार्ट पैटर्न, उससे पहले कंपनी के ऊपर शेयर होल्डिंग पैटर्न्स में आपको दिखा दूं कि कंपनी के ऊपर म्यूचुअल फंड वाले ने इस बार धमाका परफॉर्मेंस किया, धमाका बाइंग किया, करीबन 18 लाख के आसपास यहाँ पे बाइंग किया गया। तो अच्छा खासा यहाँ पे बाइंग होने के कारण कंपनी के ऊपर अपकमिंग कुछ मंथ में अच्छा खासा एक रैली देखने को मिल सकता है। देखिए वही रैली यहाँ पे देखना स्टार्ट हो गया। कंपनी ने बाई कब किया, मई मंथ में। तो अप्रैल मई मंथ में मतलब इस जगह से बाई करना स्टार्ट किया और उसके बाद देखिए बूम। मैं आपको बार बार बोलता हूँ ये डेटा हमेशा आपको देखना चाहिए, इस डेटा से आपको सब कुछ मिलेगा, इस डेटा ही आपको सब कुछ देगा। तो फिलहाल के लिए अभी क्या करना है, देखिए मैं आपको इस जगह पे आपको बोला था कि यहाँ पे एक स्ट्रॉन्ग लेवल बन रहा है, तो उस लेवल को ब्रेकआउट होने के बाद यहाँ पे अच्छा खासा एक ट्रेंडिंग मिला और फिलहाल के लिए फिर, फिर से वही रेजिस्टेंस को कंपनी फेस कर रहा है जिस रेजिस्टेंस को फेस करने के बाद एक बिग क्रैश मिला था। तो फिलहाल के लिए यहाँ पे जो लॉन्ग जर्नी किया है कंपनी ने, तो थोड़ा सा यहाँ पे होल्ड करने दीजिए, थोड़ा सा टाइम बिताने दीजिए। उसके बाद ब्रेकआउट हुआ तो आपको नेक्स्ट लेवल बारह सौ, अ, ट्वेल्व हंड्रेड नाइन्टी फोर के आसपास देखने को मिल सकता है, क्योंकि इस स्ट्रॉन्ग एक रेजिस्टेंस के साथ साथ एक सप्लाई जोन भी है। इस लेवल तक वो जरूर जाएगा क्योंकि वही रेंज से कंपनी बार बार रेजिस्टेंस को फेस कर रहा था। तो इस लेवल तक धीरे धीरे करके वो वापस जरूर लेके जाएंगे, क्योंकि ऑपरेटर गेम है तो ऑपरेटर उसको उसी लेवल तक लेके जाएंगे जिस लेवल से वो गिराया था। तो इस कंपनी के ऊपर फोकस रखिएगा और लॉन्ग जर्नी के लिए, और एज ए लॉन्ग इन्वेस्टर के लिए इससे बढ़िया मौका आपको दोबारा नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुत टाइम तक इस कंपनी एक रेंज के अंदर फंसे हुए हुए है। इस रेंज को जब तोड़ेगा तो बड़ा रैली आपको दिखेगा। लास्ट जो कंपनी जिसके बारे में बात करूँ उसका नाम है IRCTC। देखिए IRCTC के ऊपर दो दिन से एक खराब सिचुएशन देखने को मिला है, क्योंकि IRCTC का जो मोनोपोली बिजनेस है वो थोड़ा सा ख़त्म हो सकता है। तो वो भी किस में, टिकटिंग बिजनेस में, क्योंकि IRCTC के जो बिजनेस है आप सभी जानते हैं, कैटरिंग का बिजनेस इसका मेजर बिजनेस है, उसके बाद टिकटिंग का बिजनेस है, और इस सारे बिजनेस के ऊपर आप देखेंगे आप देखेंगे इसका सबसे ज़्यादा रेवेन्यूज कहाँ से आते थे, कंपनी का टिकटिंग बिजनेस में अराउंड 54% के आसपास। कंपनी का जो मेजर जो बिजनेस है उस बिजनेस से कंपनी का जो कैटरिंग बिजनेस है वहाँ पे 27%, कंपनी का जो रिटेल रे, मतलब रेल नियर मतलब जो वाटर का बॉटल बेचते थे वहाँ पे 9%, कंपनी का जो टूरिज्म का जो पैकेज था 8%, और उसके बाद अदर्स जो प्रोडक्ट है उसके 2%। सबसे ज़्यादा टिकटिंग बिजनेस में कंपनी का रेवेन्यूज आता था। तो इस बिजनेस में कंपनी के ऊपर झटका लगा, क्योंकि बड़े से एक कंपनी अदानी ग्रुप, तो अदानी ग्रुप ने क्या किया, इस कंपनी के ऊपर एक बड़ा आ, मतलब खेल खेला। उन्होंने IRCTC का जो बिजनेस है उस बिजनेस को यहाँ पे एक्वायर करना चाहा कि ओनरशिप जो टिकटिंग का जो बिजनेस है उस बिजनेस को अदानी एंटरप्राइज यहाँ पे खरीद लेंगे। इस तरीके से कुछ राय देखने को मिला है और इसी के चलते है स्टॉक के ऊपर कुछ दिनों से एक अच्छा खासा प्रेशर देखने को मिला। अब देखेंगे कंटिन्यूसली यहाँ पे बाइंग होता गया इस लेवल से। उसके बाद देखिए इसी लेवल को कंपनी रिटेस्ट किया और मैं आपको बोला था कुछ टाइम यहाँ पे बिताने के बाद यहाँ पे एक ब्रेकआउट लेवल मिलने के बाद आपको एंट्री लेना है। तो ब्रेकआउट तो यहाँ पे हो चुके हैं। ऑब्वियसली आपको मैं आपको ये भी मेंशन किया हूँ कि इस रेंज के नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाकर काम करना है, क्योंकि ये जो रेंज है ये बहुत क्रूशियल रेंज है। इस कैंडल के नीचे आपको स्टॉप लॉस लगाना है और उसके बाद आपको आपको होल्ड करना है सेवन हंड्रेड थर्टी टू के आसपास, क्योंकि 732 इसी लेवल है, इस लेवल से कंपनी ने यहाँ पे गिरावट का माहौल दिखाया। क्योंकि ये जो गैप है इस गैप को कभी ना कभी वो फिलअप करेगा। तो गैप फिलअप अगर ऊपर साइड में गया तो गैप फिलअप जरूर होगा। तो न्यूज़ के बेसिस में थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिला, तो मेरे हिसाब से फिर से वो रिवर्सल जरूर करेगा। थोड़ा सा इंतजार करना, थोड़ा सा स्टॉप लॉस को इस जगह पे मेंटेनेंस करके काम कर सकते हैं। तो देखिए stop loss part of the trading का गेम है, तो ट्रेडिंग में आपको स्टॉप लॉस लेना होगा। देखिए अगर हम लोग स्टॉप लॉस भी यहाँ पे ले ले तो छोटा सा स्टॉप लॉस होगा, और कितना स्टॉप लॉस होगा, छोटा क्वांटिटी, छोटा अमाउंट का, तो अराउंड ट्वेंटी ट्वेंटी टू रुपीज़ का यहाँ पे टोटल स्टॉप लॉस हो सकते हैं। अगर हम लोग को टारगेट मिला अगर इस एंटी लेवल से अगर टारगेट मिला तो कितना टारगेट मिल सकता है, अराउंड आप बोल सकते हैं यहाँ से टारगेट अगर मिल सकता है तो अराउंड एटी परसेंट के आसपास, सॉरी एट परसेंट के आसपास, फिफ्टी सेवन पॉइंट्स। तो जितना हम लोगों को स्टॉप लॉस मिल रहा है उससे तीन गुना ज़्यादा हम लोगों को प्रॉफिट मिलेगा, अगर प्रॉफिट मिलेगा तो। इस तरीके से आपको काम करना है। आपको हमेशा ऐसे नहीं कि चलो मैंने एंट्री ले लिया मैं बेचूंगा नहीं, ऐसे मत करिएगा। आप एज ए इन्वेस्टर है तो आप लॉन्ग जर्नी के लिए वेट करिए। अगर आप ट्रेडर है तो आप ऑब्वियसली वहाँ पे स्टॉप लॉस लेकर का, आप एक काम तमाम करिए। तो जो लॉन्ग जर्नी है और उसके लिए मैं यही कहूँगा कि अगर आपको यहाँ पे कुछ वो छोटा सा डिप, डिप देखने को मिले, थोड़ा सा करेक्शन देखने को मिले, तो मौका मिलेगा एक डिप में आपको बाय करने के लिए, क्योंकि जितने सारे लोग इस रैली को मिस कर चुके हैं तो वहाँ पे एक आपको करेक्शन के हिसाब से एंटी लेवल मिलेगा। तो उसके बाद जो कंपनी है जिसका नाम आप देख सकते हैं, जो लीडिंग लेजेंड्स फाइनेंशियल कंपनी है, तो इस कंपनी ने वन इस टू वन का बोनस अनाउंसमेंट कर चुके हैं। तो बोनस जो मिलेगा आपको डेट में मेंशन करता हूँ, अराउंड ट्वेंटी डेज सॉरी ट्वेंटी जुलाई में आपको बोनस मिलेगा। तो इसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा और देखते हैं इस कंपनी के ऊपर कितने सारे दोस्त ने निवेश करके रखा, जरूर मुझे कमेंट करना। तो ये वीडियो टोटली एजुकेशन पर्पस में था, मेरा काम है आपको सिखाना, आपका काम है सीखना। तो सीखते जाइए तभी आपको मार्केट से पैसा मिलेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए।